Hello friends, I am Neeru and most welcome to my channel beauty and hair styles. Friends, आज की जो क्लास है वो क्लास फाउंडेशन तक हमने कर लिया था, जो कि हमारा स्टेप नंबर नाइन था। लेकिन आज की जो क्लास है वो उससे नेक्स्ट स्टेप पे नहीं है, लेकिन इसके बीच में भी हमें कुछ चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है जो कोई स्टेप नहीं है लेकिन फर्दर हमें चाहिए होते हैं, जैसे कि हमारे Makeup brushes, हमारे ब्यूटी ब्लेंडर्स तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, हमारे Powder puffs ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो कौन से bushes, कौन से ब्यूटी ब्लेंडर्स और किस तरह के Powder puffs को हमें यूज़ करना चाहिए, ये सब कुछ अब आज इस क्लास में कवर कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे इस वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे bushes की और ब्यूटी ब्लेंडर्स की। तो ये है मेरे पास, आप देखिए कि यहाँ पर मेरे पास मेरे ब्यूटी ब्लेंडर्स हैं। ये देखिए, ये स्मॉल साइज़ है, ये इसको Baby beauty blender बोल सकते हैं, और ये हमारे पास बिग साइज़ का beauty blender है। तो ये जो beauty ब्लेंडर्स हैं अलग-अलग साइजेस में आते हैं। ये आप ये देखिए, मेरे पास दो यहाँ पे अवेलेबल हैं, this one and this one. दोनों में कितना डिफरेंस है। तो जब आपको प्रॉपरली मेकअप करना है और आप beauty blender के साथ काम कर रहे हो तो bushes और ब्लेंडर्स तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। तो एक beauty blender जब आप बाय करते हैं तो beauty blender एक बहुत अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। ये कौन-कौन से यानी कि जो है ये सब कुछ प्रोडक्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बता दिए जाएंगे। तो मेरे पास यहाँ पे दो ब्यूटी ब्लेंडर्स हैं। अब इनकी क्वालिटी कैसे देखनी है, कुछ ब्यूटी ब्लेंडर्स ऐसे होते हैं कि क्योंकि हमें पता है कि हमें इन्हें डैम्प करके यूज़ करना होता है, लेकिन कुछ beauty blender ऐसे होते हैं जिसको हम वाटर में सोक करते हैं, वो थोड़े से फूलते हैं लेकिन ज़्यादा नहीं फूलते। लेकिन एक अच्छे beauty blender का होना मेकअप में बहुत ज़रूरी है, जो कि सॉफ्ट भी हो, हार्ड ना हो। एक अच्छा beauty blender वही होता है जिसको अगर आप अपने पानी में डिप करो और उसको थोड़ी देर छोड़ो या फिर उसे थोड़ा सा पानी में उसके अंदर ताकि सोख ले वो सारा पानी, तो अगर जब, जब beauty blender पानी सोख लेता है तो उसका जो साइज़ है वो अपने साइज़ से डबल हो जाता है। वो beauty blender जो अपने साइज़ से पानी में जाके डबल हो जाता है वो beauty blender अच्छा होता है मेकअप करने के लिए। इस तरह से यहाँ पे Baby beauty blenders भी आते हैं, ये भी अपने साइज से थोड़े से बड़े डबल हो जाते हैं और ये भी डबल हो जाते हैं, यानी कि आपको इतना दिखाई दे रहा है तो ये इतना हो जाएगा और ये भी इतना दिखाई दे रहा है तो नियर अबाउट इतना हो जाएगा। तो इस वजह से beauty blender की क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप उसको लगाओ तो फेस पे भी सॉफ्ट फील करे, हार्ड फील ना करे।
सेकेंडली कि अब आप ये कहोगे कि हम जो मार्केट में जाएंगे आप बाय करेंगे तो हम उसे डैम करके या पानी में भिगा के तो देख नहीं सकते, है ना। ये तो ऑब्वियसली कॉमन सी बात है कि नहीं देख सकते। तो इसको पहचानने के तरीका क्या है, अगर आपका beauty blender, आप आप beauty blender बाय करने जा रहे हो, अगर आपका beauty blender आपने लिया और आप उसको स्क्वीज़ करके देखिए इस तरह से और इस तरह से, अगर वो इस तरह से स्क्वीज़ हो जाता है, आसानी से हो जाता है, जिसमें आपको कोई ज़ोर नहीं लगता, आसानी से हो जाता है, तो इसका मतलब है कि वो अच्छा beauty blender है। लेकिन कुछ beauty blender होते हैं ना, बहुत हार्ड होते हैं, तो हार्ड beauty blender को चूज़ मत करें। इनके बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है। तो अगर ये अच्छे से बहुत आसानी से आपके हैंड में या आप उनको फिंगर में दबा रहे हो, अच्छे से दब जाएं और बहुत कॉम्पैक्ट हो जाएं, जैसे कि ये देखिए दोनों ही अच्छे से कॉम्पैक्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो अगर इस तरह से हो जाए तो वो एक अच्छा beauty blender है। अगर वो नहीं हो रहे थोड़े और आपको हाथ में भी थोड़े हार्ड फील हो रहे हैं, सॉफ्ट फील नहीं हो रहे हैं, हार्ड फील हो रहे हैं बहुत ज़्यादा, तो उनको आप बाय ना करें। तो beauty blender जब खरीदने हैं तो इस तरह से खरीदने हैं। नेक्स्ट है हमारे Makeup brushes. अगर हम Makeup brushes की बात करें तो Makeup brushes आपको इस तरह से ख़रीदने हैं कि जो सिंथेटिक ना हो। जो सिंथेटिक Makeup brushes होते हैं उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। तो मेरे पास सबसे पहले जो यहाँ पर हैं वो हैं देखिए Swiss Beauty के Makeup brushes. ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल हैं। अब यहाँ देखिए इसमें मेरे को फाइव का सेट है, इसमें इस ब्रशेस में फाइव का सेट है, जिसमें देखिए ये आपके पास बिग राउंड फ्लफी ब्रश है। ये ब्रश आपका पाउडर सेटिंग के लिए या फिर यूज़ होता है। मैं इसको और काम के लिए भी यूज़ कर लेती हूँ, बहुत सारे काम के लिए यूज़ कर लेती हूँ। नेक्स्ट ये देखिए आपका इस तरह का फ्लैट ब्रश आता है। ये आपका यूज़ होता है फाउंडेशन की ब्लेंडिंग के लिए। जब आपको फाउंडेशन को ब्लेंडिंग करनी होती है तब आप इसका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आपके पास है इस तरह के ये ब्रशेज़, ये आपके आई मेकअप में यूज़ होते हैं या फिर आपके कंसीलर सेटिंग में, जब आप आइज़ का रास्ता राउंड काम करते हैं तो कंसीलर की ब्लेंडिंग में यूज़ होते हैं, क्योंकि ये छोटे ब्रशेज़ हैं। नेक्स्ट है ये आपका आइज़ के क्रीज सेटिंग के लिए भी यूज़ होता है, कंसीलर के लिए भी। डिपेंड करता है कि आप कौन सी चीज़ को किस तरह से यूज़ कर रहे हैं। आप एक ब्रश को दो तीन चीज़ों के लिए भी यूज़ कर सकते हो, तो ये आपके ऊपर डिपेंड है। नेक्स्ट है ये हमारा स्पूली ब्रश है जो कि हमें थ्रेडिंग सेटिंग के लिए यूज़ होता है। एंड this one ये हमारा जो एंगल ब्रश है छोटा, जो आईज़ में एंगल या फिर देने के लिए और कलर को एंगल देने के लिए यूज़ किए जाते हैं। इसमें एक और ब्रश हमारे पास अवेलेबल है जो कि इसी का ही है, this one. यह है स्मॉल राउंड ब्रश जो कि क्रीज पे कलर देने के लिए या फिर आउटर we और इनर we corner पे कलर देने के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो ये काफ़ी अच्छे जो सेट है और इन bushes से अगर आप चाहो ना तो सारा काम कर सकते हो, लेकिन डिपेंड करता है कि क्या आप इनके साथ कंफर्टेबल हो, क्योंकि bushes तो बहुत तरह के होते हैं। इसके अलावा मेरे पास यहाँ पे ये एक और ब्रश का जो है किट है, उसमें नियर अबाउट 32 पता नहीं 36 का जो सेट था, आ, ये वाले bushes हैं हमारे पास। ये भी काफ़ी अच्छे bushes हैं, इनका भी पूरा इस तरह का सेट है। और ये इनमें ये था कि इसमें मुझे कुछ bushes कम मिले थे, जैसे कि मुझे इसमें फाउंडेशन की ब्लेंडिंग का में जो राउंड ब्रश नहीं मिला था, आई के लिए राउंड ब्रश नहीं मिला था, तो इस कारण मुझे दोबारा से इनको बाय किया था। तो यहाँ पर देखिए इस तरह के bushes, ये bushes भी काफ़ी अच्छे हैं जो कि आपके हाईलाइट वगैरह सब काम ईजिली ब्लेंड, ब्लश ब्लेंडिंग वगैरह ईजिली कर देंगे। और अगर आप सेपरेटली बाय करना चाहते हो तो वो भी बाय कर सकते हो। अब ये यहाँ पे देखिए हमारे पास राउंड ब्रश है, ये भी फाउंडेशन ब्लेंडिंग के लिए यूज़ होता है और बहुत अच्छी फाउंडेशन ब्लेंडिंग करता है। नेक्स्ट this one, ये वाला ब्रश देखिए। एक चीज़ और चीज़, जब आप फाउंडेशन ब्लेंडिंग की बात करते हैं तो ब्रश जितना डेंस होगा उतना अच्छा होगा, क्योंकि ये जो है बहुत अच्छे से डेंस होते हैं। जैसे मैंने आपको Swiss Beauty का दिखाया था वो भी बहुत अच्छा डेंस था। और इस तरह के जो बड़े बड़े होते हैं इनको पाउडर सेटिंग वगैरह के लिए अच्छे रहते हैं, इनको पाउडर सेटिंग वगैरह के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से आप bushes को चूज़ कर सकते हैं। Bushes को चूज़ कीजिए, अपने अकॉर्डिंग आप उनसे काम कीजिए। तो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इसके अलावा हमारे पास आता है Powder puff. देखिए इस तरह के हमारे पास Powder पफ्स आते हैं लाइक this. इनके पीछे एक इसको होल्ड करने के लिए होती है। ये क्या करते हैं कि हमारी होल्डिंग के लिए या इससे हम दो तीन काम कर सकते हैं अपने Powder puff की हेल्प से। एक तो हम इसको पाउडर सेटिंग कर सकते हैं Powder puff की हेल्प से। दूसरा हम इनसे यानी कि अगर आपका मेकअप ख़राब ना हो, हमें आपको कहीं से होल्डिंग करनी है, आपका हैंड मेकअप का बेस सेट कर दिया है तो उसको प्रिजर्व रखने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। ये जो है आपके मेकअप को ख़राब नहीं होने देते और बहुत अच्छी मेकअप के बेस को सेटिंग करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो इन चीज़ों का हम यूज़ करते हैं और ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं आपके मेकअप में। तो आपको जब मेकअप अगर प्रॉपरली करना है तो ये चीज़ें अच्छी क्वालिटी की और अच्छी होना ज़रूरी होता है। सो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी क्लास थी वो यही थी beauty blenders और Makeup brushes से रिलेटेड। तो आप इन चीज़ों पर बिल्कुल ध्यान दीजिए। तो फाउंडेशन जो हमारा क्लास नंबर 9 थी वो हम कर चुके हैं। अब हम क्लास ये जो है हमारी क्लास 10 थी, यानी कि स्टेप 9 तक हमने कर लिया था। ये कोई स्टेप नहीं है, लेकिन स्टेप्स के बीच में इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है, इस वजह से मैंने इसे 10 नंबर पर रख दिया।
नेक्स्ट हम चलते हैं फाउंडेशन से। नेक्स्ट स्टेप जो होगा वो हमारा होगा मेकअप सेटिंग्स का, मेकअप सेटिंग स्प्रे का, वो हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। So friends, I hope so कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। और thank you video देखने के लिए। और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty And Hairstyles में सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you friends, good bye.